प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि हम एक ऐसी रानी की बात करने जा रहे हैं जो मर्दों के जिस्म की प्यासी थी। वैसे देखा जाए तो सुनने में बहुत अजीब लग रहा है, लेकिन इतिहास के पन्ने जो कहानी बयान करते हैं यकीनन उसे सुनने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। दोस्तों, इतिहास में कई ऐसे राज दफन हैं जिनके बारे में इंसान कभी सोच भी नहीं सकता। इंस्टाग्राम पर रील देखकर आज इंसान अपना मन बहला लेता है तो उसे लगता है कि मनोरंजन का बस यही साधन है। लेकिन क्या आपको पता है कि पुराने ज़माने में भी कई समुदायों के लोग मनोरंजन करते थे और ऐसा करते थे कि मनोरंजन के चलते ही उन समुदायों के ताकतवर लोग अपने मनोरंजन के लिए कई शादियां कर लेते थे। पुराने ज़माने में कई विशेष समुदाय थे जिनमें मर्दों के द्वारा कई शादियों का चलन चला था, लेकिन उन समुदायों के बारे में अगर हम कई सौ साल पहले की बात करें तो उन्हीं समुदायों में पहले मर्दों की तुलना में महिलाएं ज़्यादा ताकतवर हुआ करती थी। लेकिन ऐसा भारत के बाहर होता था क्योंकि भारत में तो महिलाएं पहले से ही ताकतवर थी। दरअसल दोस्तों, आज जिस महिला के बारे में मैं बात करने वाली हूँ वो एक ऐसी ताकतवर महिला थी जिसने अपनी ताकत के आगे किसी मर्द को टिकने नहीं दिया और उसका दिल जिस भी मर्द पर आया उससे वो मज़े लेकर उसे ऐसे छोड़ देती जैसे कि मर्द कोई खेलने की चीज़ हो। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Hafsa Sultan के बारे में, जिसे ऑटोमन एम्पायर की सबसे ताकतवर सुल्तानों में से एक गिना जाता है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये बात है तेरहवीं शताब्दी की, जब ऑटोमन एम्पायर की सल्तनत पर सलीम प्रथम का अधिकार था। सलीम वैसे तो एक निष्पक्ष राज करने वाले राजा थे, लेकिन ऊंट का मांस और तुर्की की शराब उसकी सबसे बड़ी कमजोरी थी और ज़्यादा शराब का सेवन करने की वजह से वो धीरे-धीरे कमज़ोर होने लगा था। लेकिन इसी बीच उसने हफ्जा नाम की लड़की से निकाह किया। इस निकाह को करने के बाद सलीम की ज़िंदगी में सारी खुशियां आ गई, क्योंकि हफ्सा देखने में किसी परी जैसी थी। बता दें कि तुर्की के कई बड़े मुस्लिम इतिहासकारों ने हफ्सा की तुलना जन्नत की हूर से भी की थी। उनका कहना था कि हफ्सा जैसी खूबसूरत बीवी पाने के बाद सलीम का जीवन सफल हो गया था। सलीम और हफ्सा के निकाह के बाद सलीम ने हफ्सा को करीब दो महीनों तक अपने कमरे से बाहर नहीं निकलने दिया था और ना ही खुद वो बाहर आता था। हफ्सा की खूबसूरती का खुमार उसके तन बदन से निकल ही नहीं रहा था। महल में उपस्थित सभी बड़े मंत्री भी हफ्सा की एक झलक पाने को बेचैन हो गए थे। वैसे तो हफ्सा के माँ-बाप के बारे में कुछ खास खबर नहीं है, लेकिन कई बड़े इतिहासकार बताते हैं कि हफ्सा एक गुलाम मुल्क की थी जो कि किसी तरह अंग्रेजों के हाथ लग गई थी और जब वो अंग्रेज हफ्सा को अपने साथ लेकर जा रहे थे तो कुछ तुर्की लोगों ने हफ्सा को देखा और उससे मजे लेने के लिए अपने कब्जे में कर लिया और बाद में महल में पेश किया। महल में सलीम ने जैसे ही हफ्सा को देखा तो उसके मन में सबसे पहले यही ख्याल आया कि इतनी नायाब चीज़ सड़कों पर क्या कर रही है। हफ्सा ने भी मौके की नज़ाकत को समझा और सलीम से कहा कि हमें आपसे मोहब्बत हो गई है और हम आपसे निकाह करना चाहते हैं। इस पर सलीम बहुत पागल हो गया। दोस्तों, सलीम की ज़िंदगी में जब से हफ्सा ने कदम रखा था, सलीम मानो एक अलग ही दुनिया में पहुंच चुका था। सलीम हफ्सा का इस कदर दीवाना हो चुका था कि अगर हफ्सा सलीम से कह दे कि हाथी उड़ सकता है तो सलीम ये कहता कि हाँ, हाथी उड़ लेता है, मैंने आज ही सुबह हाथी को उड़ते हुए भी देखा है। दोस्तों, निकाह के करीब दो से तीन महीने बाद सलीम ने जब अपने कक्ष से बाहर पैर निकाला और गद्दी पर जाकर वापस बैठा तो उसे पता चला कि कॉन्स्टेंटिनोपल के सुल्तान हैटिस ने उस पर ये इल्ज़ाम लगाया है कि कॉन्स्टेंटिनोपल की ज़मीन का कुछ भाग उसके सैनिकों ने कब्जा कर रखा है और अगर उसे जल्द से जल्द खाली ना किया गया तो वो सलीम के राज्य पर हमला कर देगा। लेकिन सलीम इस बात को बिल्कुल हल्के में ले गया और उसने इस बात को बिल्कुल ही हवा में उड़ा दिया। उसके कुछ दिन बाद ही हैटिस ने अपनी सेना का एक बड़ा भाग भेजकर सलीम के राज्य को चारों तरफ से घेर लिया। वैसे भी हैटिस के पास पूरे तुर्की की सबसे बड़ी सेना थी। उसी समय हफ्सा अपनी कुछ दासियों के साथ बगीचे में धूप सेक रही थी। इसी दौरान कुछ सैनिकों की नज़र हफ्सा पर पड़ी, लेकिन उनके लिए राजा का हुक्म ज़्यादा बड़ा था। कुछ समय बाद ही एक समझौते के मुताबिक सैनिकों ने अपने कदम वापस लिए और वो वापस कॉन्स्टेंटिनोपल की तरफ निकल गए। कॉन्स्टेंटिनोपल जाकर कुछ सैनिकों ने हैटिस को हफ्सा के बारे में बताया तो हैटिस को हैरानी हुई कि उसके पास सब कुछ सलीम से ज़्यादा है, तो ये खूबसूरती सलीम के पास क्या कर रही है। हैटिस ने तुरंत सलीम को एक पत्र भिजवाया जिसमें उसने लिखवाया कि हम तुमसे दोस्ती के लिए हाथ बढ़ाते हैं और कॉन्स्टेंटिनोपल का जो भी हिस्सा तुम चाहो ले सकते हो। और आगे हैटिस ने लिखा कि वो उसे मित्रता की भेंट उसके महल में करना चाहता है। जब ये बात सलीम ने हफ्सा को बताई तो वो अंदर ही अंदर सब कुछ समझ चुकी थी, क्योंकि वो सलीम से ज़्यादा चालाक और समझदार थी। उनकी बातें सुनकर वो समझ गई थी कि हैटिस कुछ और चाहता है। और इधर सलीम को पत्र पढ़कर ये लग रहा था कि हैटिस उससे डर गया है और ये सब वो माफ़ी के लिए लिख रहा है। खैर, अगला पत्र सलीम की तरफ से हैटिस को गया जिसमें लिखा गया था कि हम भी आपसे मित्रता करना चाहते हैं, और ऐसा लिखकर उसने हैटिस को महल आने के लिए कहा। हैटिस बस सलीम के पत्र का ही इंतज़ार कर रहा था। हैटिस ने तुरंत जाने की तैयारी करी और अपने साथ कुछ महंगे तोहफे लिए, जिनमें से कुछ नायाब तोहफे थे जो हफ्सा के लिए थे। हैटिस हफ्सा को देखने के लिए बेताब था, इसीलिए उसने तुरंत सेना तैयार की और अगले ही दिन तुर्की पहुंच गया। सलीम को पता चला तो उसने हैटिस का स्वागत बड़े ही ज़ोरों शोरों से करवाया। सलीम के कुछ देर बाद जब हैटिस का सबसे परिचय करवाना शुरू किया तो सबका परिचय कराने के बाद उसने हफ्सा को आवाज़ लगाई। हफ्सा के साथ कई दासियां भी चली आ रही थी। उस समय हैटिस की नज़रें हफ्सा के चेहरे से हट नहीं रही थी। हैटिस ने अपनी जीवनी में ये बात लिखी है कि जब मैंने पहली बार हफ्सा को देखा तो मेरे मन में बस यही बात चल रही थी कि कोई इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है।
उसके शरीर का एक एक टुकड़ा मानो ऐसे लग रहा था जैसे वो कुर्बानी के लिए बना हो। हैटिस ने कहा कि सबसे ज़्यादा मुझे उसका सीना आकर्षित कर रहा था। उसका सीना ऐसा था कि मानो कि कपड़े फाड़ कर अभी बाहर आ जाएगा। हैटिस ने अपने साथ लेकर जाने वाले सारे कीमती तोहफे सलीम और हफ्सा को दे दिए। सलीम को ये लालच था कि हैटिस ने कॉन्स्टेंटिनोपल में उसे ज़मीन के लिए वादा किया है और उसने ऐसा ही किया। हैटिस ने सलीम को कॉन्स्टेंटिनोपल में अपने महल के पास एक दूसरा महल, जो कि उसके महल से थोड़ा छोटा था, उसे दे दिया और कहा कि तुम अपनी बेगम के साथ वहां आओ और कुछ समय गुजारो, अब कॉन्स्टेंटिनोपल तुम्हारा ही है। और इतना कहकर कुछ समय बाद हैटिस वहां चला गया। हैटिस के जाते ही सलीम को पता चला कि हफ्सा माँ बनने वाली है। उसके बाद कुछ समय के लिए सलीम ने हफ्सा को कॉन्स्टेंटिनोपल के उस महल में भिजवा दिया और वो हैटिस द्वारा बनवाए गए महल में रहने लगी। जैसे ही हैटिस को यह पता चला तो उसने वहां आना जाना शुरू कर दिया, हफ्सा से बातचीत करना शुरू कर दिया। हफ्सा के दिमाग में यह बात चल रही थी कि अगर मैं सलीम के बच्चे को जन्म देने के बाद अगर हैटिस से शादी कर लूं तो कॉन्स्टेंटिनोपल की राजगद्दी भी मेरे नाम हो जाएगी। थोड़े ही समय में हफ्सा ने सलीम के बच्चे को जन्म दिया और उसके बाद हैटिस और हफ्सा में नज़दीकियां बढ़ने लगीं। और एक रात हैटिस शाम को हफ्सा के महल में आया और वो पूरी रात वहीं रुका। इस बात की खबर हफ्सा के उस मंत्री को बखूबी थी जिसे सलीम ने हफ्सा की हिफाजत के लिए रखा था। मंत्री भी सुबह का इंतज़ार करने लगा और सुबह होते ही उसने हैटिस को हफ्सा के कमरे से निकलते हुए देखा। मंत्री ने थोड़ा पास जाकर देखा तो हफ्सा के कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था और उसके अंदर की तरफ एक पतली छिल्ली वाला पर्दा चढ़ा हुआ था, जिसे गौर से देखने पर अंदर का दृश्य समझ में तो आ रहा था लेकिन थोड़ा धुंधला धुंधला। उस मंत्री ने पर्दा हटाने की हिम्मत की क्योंकि अंदर का दृश्य ही कुछ ऐसा था। असल में कक्ष के अंदर हफ्सा बिना कपड़ों की अभी तक बिस्तर पर सोई हुई थी। ये देखकर मंत्री के तो होश उड़ गए, लेकिन कुछ सेकंड्स में हफ्सा के हुस्न के आगे मंत्री का इमाम भी डगमगा गया और उसके मन में लालच आ गया। और उसको ये बात भी मालूम थी कि हैटिस अभी गया है और वो तुरंत नहीं आएगा और महल में कोई और नहीं है, दरबारी हैं वो नीचे हैं, इसीलिए उसने हिम्मत की और आगे बढ़ा। जैसे उसने कदम बढ़ाया हफ्सा उठ गई और उठते ही मंत्री को देखकर चौंक गई और बोली, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मंत्री चालाक था, उसने बिना घबराए हुए कहा, हैटिस अभी तुम्हें ऐसी हालत में छोड़कर गया है ना, मैं वही देखने आया हूँ। हफ्सा समझ गई कि अब कैसे भी करके इसका मुंह बंद करना पड़ेगा, इसीलिए हफ्सा ने मंत्री को अंदर बुलाया और दरवाज़ा बंद कर दिया। अब बंद दरवाजे के पीछे हफ्सा ने उसको अपने हुस्न का जाम पिलाया। अब दिन में हफ्सा मंत्री को मजे देती और रात में हैटिस को। दोस्तों, हफ्सा इतनी चालाक थी कि उसकी इसी चालाकी की वजह से उसके संबंध 200 से भी ज़्यादा मर्दों के साथ थे, दोस्तों, ऑटोमन एम्पायर के इतिहास में हफ्सा एक ऐसी महिला थी जिसके तीन पति थे और बाद में उसने इस बात को सबके सामने कह दिया था कि अगर मर्द तीन बीवियां रख सकते हैं तो औरतें क्यों नहीं, और इसी वजह से कई बड़ी मुस्लिम शख्सियतों ने उसे एक साजिश के तहत मरवा दिया था। इन मुस्लिम शख्सियत में हैटिस और सुलेमान भी शामिल थे। उन्होंने ऐसा इसीलिए किया क्योंकि उनके पास मौज मस्ती के लिए लड़कियों की कमी नहीं थी, लेकिन इस बात को हफ्सा समझ नहीं पाई और जब तक वो इस बात को समझती तब तक वो अल्लाह को प्यारी हो चुकी थी। हालांकि उसने अपना काम कर दिया था, उसने ऑटोमन की लड़कियों और औरतों के अंदर से डर को बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया था। इन सब के अलावा दोस्तों, हफ्सा वो पहली महिला थी जिसने दो मर्दों के साथ एक ही समय में संबंध बनाए थे। सलीम, हैटिस और सुलेमान से उसके कुल ग्यारह बच्चे थे। बता दें कि सुलेमान वही मंत्री था जिसको बंद कमरे में हफ्सा ने अपने हुस्न का जाम पिलाया था। दोस्तों, हफ्सा ने पूरे कॉन्स्टेंटिनोपल में महिलाओं को हर तरह की आज़ादी दे रखी थी, जिसकी वजह से पूरे कॉन्स्टेंटिनोपल का माहौल बिल्कुल ख़राब हो गया था। ऑटोमन एम्पायर में ऐसा पहली बार हो रहा था कि लड़कियां और औरतें बीच सड़क पर अपनी हवस मिटाने लगी थी। उसने अपने राज्य में महिलाओं से कहा था कि तुम हर वो काम कर सकती हो जो पुरुष कर सकते हैं, और महिलाओं ने डर को छोड़कर ताकत को अपना हथियार बना लिया था। दोस्तों, बता दें कि सलीम और सुलेमान दोनों ही हफ्सा की मौत के पाँच साल के अंदर ही मर गए थे, लेकिन हैटिस ने कई और सालों तक पूरे कॉन्स्टेंटिनोपल पर राज किया था। तो दोस्तों, तेरहवीं शताब्दी की इस रानी Hafsa के बारे में जानकर आपके क्या विचार हैं हफ्सा के बारे में? अपने विचार कमेंट सेक्शन में बयान ज़रूर कीजिएगा, हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। इसी के साथ आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।